ना सदा सिन्नो सदा सित्त दा नीम ना सित्र जो नो व्यो मा परोयत किमा वरेवह कुह कस्य शरमन्नम भा किमा सित गहनम गवेरं त्रिष्की से पहले सत नहीं था असत भी नहीं अंतरिक्ष भी नहीं आकाश भी नहीं था चिपा था क्या कहा किसने ढखा था उस पल तो अगम अतल जल भी कहा था स्रिष्टी का कौन है करता करता है वाह करता उन्से आकाश में रहता सलाह अध्यक्ष बना रहता वही सच मुझ में जानता या नहीं भी जानता है किसी को नहीं पता नहीं पता नहीं है पता नहीं है पता किसी कोड ही आए भी बना डिलत के रहता नहीं में बना वांट का नहीं पता च। तनकना आए फनी ही पता कि निंदा का मुझे कुछ ज्यादा ही शौक है। वैसे मैं उनकी तारीफ या आदर की गुंजाइश भी कम देखता हूं। पर अब हम एक ऐसे शख्स का जिक्र करने जा रहे हैं। जो राजा होते हुए भी महान और काबिले तारीफ था। और वो है चंद्रगुप्त मौर्य का पोता अशोक महान। उनके बारे में एच जी वैल्स कहते हैं जहां एक और इतिहास के हाशियों में दस्यों हजार राजाओं का जिक्र मिलता है। वहां एक नाम उन सबसे अलग किसी सितारे सा चमकता हुआ नजर आता है। और वो है समराट अशोक का नाम। रूष से जा तिबत चीन और यहां तक की हिंदुस्तान में भी। हाला के उसके सिधान्तों को छोड़ दिया गया है। अशोक की महान्ता की परंपरा को सहेज कर रखा हुआ है। शुक समाचार है महाराज। तक शिशिल में विद्रो कुचल दिया गया है। अब तो सब ठीक है। सब ठीक है। स्थिती युवराज सुशिमा के नियंत्रण में है। तुरंद उसे बढ़ाई संदेश बेजो। जी महाराज। विक्रमबट, राजकुमार अशुक का कोई समाचार नहीं है। मैं कहने ही जा रहा था। राजकुमार अशुक की सहायता से ही शान की स्थापित हो पाई। महाराज, वर्षों से विद्रोही बीच बीच में अपना सिर उठा रहे हैं। युवराज सुशिमा कुछ नहीं कर पाए। यही सोचकर तो आपने राजकुमार अशुक को भेजा। तुम कहना क्या चाहते हो। यही बधाई संदेश राजकुमार अशुक को भेजना चाहिए। यह कैसे हो सकता है। सुशिमा तक्षशील का अक्षत्रपाल है, शासक है। बधाई संदेश उसे ही भेजो। जी महाराज। रादागुप्त, राज संचालन में तो युवराज सुशिमा निपण है। किन्तु इतने बड़े विद्रो को दबाना आसान तो है नहीं। अनुभव के साथ धीरे धीरे वह भी आ जाएगा। महाराज की छत्रचाया में सब सीख जाएंगे। अभी युवराज सुशिमा की आयू ही क्या है। राजकुमार अशोकी तो उससे भी कम है। फिर भी छोटा होकर बहुत बड़ा काम कर दिखाया। कोई कुछ नहीं करता राधा गुप्त सब नियति के नियंतरण में है। जो होना है वही होता है। मनुष्य तो मात्रफ होनी का माध्यम है। युवराज सुशिमा की अपेक्षया यदि राजकुमार अशोक शेष्ट है तो है। वाद विवास से इस सत्य को बदला नहीं ज केस लग चुकी है। सामराज का व्यापार केंद्र है तक्षशील वहां शांती बनाए रखना बहुत आवाशक है। राजकुमार अशोक के वहां नहोने से विद्रो फिर से भढ़क सकता है। मेरे विचार से राजकुमार अशोक को तक्षशील में ही रहना चाहिए। दोन इस विशे पर निरने ले लिया है मैंने। राजकुमार अशोक को उजयन का शत्रपाल निक्त किया जाता है। परन्तु महराज। यहीं ठीक है। समाचार सुनकर आपको तो जैसे सांप सूंगया। आश्चर ही है कि आपको यह सुसना विक्रम भट सभी है। इसी असमंजस में मैं भी हूँ। मेरा गुप्तचर अभी तक तक शेशील से नहीं लौटा है। और विक्रमठ के पास समाचार भी पौश गया। निश्चे ही उसमें राजकुमार अशोक के सामने कोई गुप्तचर रख छोड़ा है। आपका अनुमान सही है। जब से राजकुमार अशोक वहां गये हैं उनकी गत्वीदियों की सूसना महाराज को मिलती रही है। और वो भी विक्रमठ भटवार है। आपको पता था। तो बताया क्यों नहीं। पहले संदे भर था। अब विश्वासे। किसी भी प्रकार। राजकुमार अशोक को साधन करना चाहिए। कि राजगर्दी हत्याने का संगर्ष रो हो चुका है। संगर्ष नहीं राधागुप्त शड्यंत्र कहो। अशोक को क्या पढ़ी है कि वो इसमें पढ़े। सुशीमा भाई हम सब में बढ़े हैं। इसलिए वही राज सम्हालें पिताजी के बाद। उचित भी यही है। संगर्ष का प्रशन ही नहीं होत्ता। तिस्सा तुम अभी नादान हो। इतना बड़ा सामराज चलाना सुशुमा के बसकरोग नहीं। राजकुमार अशोक तक्ष शील समय पर नहीं पहुँचते। तो सुशुमा कब के मौत की खाट तरचके होते। रही उनके बड़े होने की बात। तो अर्थ शास्त्र के अनुसार, बड़ा हो या छोटा। राज का उत्तराधिकारी। यदि प्रजाव राज की रक्षर नहीं कर सकता। तो उसे राज सिंगासमर बैठने का कोई अधिकार नहीं। ऐसा लगता आप सुशुमा से घ्रणा करते। हाँ। करता हूं। उसे साधारन व्यभार ग्यान तक नहीं। यह आप कैसे कह सकते। व्यक्तिकत अनभाव से। एक बार किसी बात पर वाद विवाद चल रहा था। मैंने सुश्मा के प्रस्ताओं का विरोध किया। तो उसने भरी सभा में मेरे सिर पर चपत मार दी। क्या। हाँ। सब के सामने। अब आप सोचिए। जो व्यक्ति प्रण मंत्री का ऐसा अपमान कर सकता है। वो राजा बनकर क्या नर्थ नहीं करेगा। अरे किसी भी व्यक्ति को फरसी पर लड़का देगा। इसलिए मैं बार-बार कहता हूँ। कि राजकुमार अशोख ही राज सिंगासन की गरिमा बनाये रख सकते हैं। इन्तु महाराज और विक्रम भट उर्शीमा के भक्ष में। वो देख लेंगे। सबसे पहले राजकुमार अशोख को सावधान करना चाहिए। गुत्चर को ढूल कर विक्रम भट का चकर रूप तोडना चाहिए। नगर निवासियों सावधार। शूरवीर, प्रतापी, दानवीर, महाराजा धिराज के पुत्र, उच्चन नगरी के ख्षेत्र पाथ, राजकुमार अशोख पधार रहे हैं। गुत्र, प्रतापर रहे हैं। च्चन नगराण सावधार मेराण सावधार। जच्चन नगराण सावधार। राजकुमार आविश्मान, सेवक का नाम महिंद्र भट है, उज्जेन का नगर पुरोहिद, नगरवासियों की ओर से आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ. हमें विश्वास है कि आपके कुशल प्रशासन में उज्जेन नगरी सुख और सम्रदिके पत्पर और भी आगे बढ़ेगी. हमारी भी यही इच्छा है कि सभी सुखी रहें, हम पूरा प्रयात्म करेंगे. इस समय किसी को कुछ कहना है तो निस्संग कोच कह सकता है. यदि आग्या हो तो, हाँ, कहिए. मेरा नाम सुख विहार है, व्यापार श्रेनी का शेष्टी हूँ, और साथ ही बउद्ध संग का सदस्य भी हूँ. हमारी इच्छा थी कि भगवान बुद्ध की शिक्षा का प्रचार प्रसार करने है तो, पासी के गाउं में एक विहार की स्थापना की जाए. अवश्य कीजिए. किन्तु जिस भूखंड पर हम ये विहार बनाना चाहते हैं, वो शासन का है, यदि राजकुमार की अग्या मिल जाए तो, हाँ हाँ, हमें कोई आपत्ती नहीं है. छमा करे महाराज, मुझे आपत्ती है. स्पष्ट कीजिए. आपके दादा स्री, समराज चंद्रगुप्त ने ये भूखंड हम ब्रामणों को दान में दिया था. इस पर बौध्धों का अधिकार तो हो ही नहीं सकता. और विसेशकर असमाजिक कारियों के लिए तो बिल्कुल ही नहीं. असमाजिक कारियों? महराज आप नहीं जानते हैं इन बद्धों की करतूते हैं. गाउं गाउं जाकर ये लोग नास्तिक्ता का प्तचार करते हैं. ये लोगों को अधर्म की ओर घसिटते हैं. समानता की बाते करते हैं. उच, नीच, छोटे, बड़े, किसी कभी धान नहीं रहा इन लोगों को. हमारी आप से प्रार्फना है कि इन अधर्मी बिखारियों को पकल कर कले से कला दंड दिया जाएं. और धर्म की रक्षा की जाएं. मैंने आपत्ती का कारण पूछा था, उपदेश देने के लिए नहीं कहा. ठीक है, यदि वो भूखंड ब्राह्मनों को दिया जा चुका है, तो विहार कहीं और बन जाएगा. चंदर सेन, इनके विहार के लिए भूमी का प्रवंद किसी और स्थान पर कर दिया जाए. आप सहमत हैं? जी यही बिल्कुल उच्जत होगा. हम आप क्या भारी हैं? हमारा आपसे आगरा है, कि भूमी पूजन के समय उपस्तित रहकर हमारा उत्साह बढ़ाएं. संग आजीवन राजकुमार का आभारी रहेगा. कितने स्वभागी की बात है, कि जितना उदार पिता है, उतना ही उदार पुत्र भी है. और दोनु हमारे अपने हैं, एक हमारा राजा और एक हमारे क्षेत्र पाल. क्या बात है सुख्वयार? ऐसे ही, कुछ विशेश नहीं. हमारे आपके लिए ना सही, इनके लिए तो विशेश होगा. ये इस तरी कौन है? क्या चाहती है? ये मेरी बेटी है यूराज. और जानना चाहती है कि भिक्षों को धर्मोबदेश देने और भिक्षा मागने पर रोक क्यों? कौन रोकता है? भूतपूरू उक्षेतरपाल का बनाया हुवा नियम. अच्छा. और उसका पालन तो हम करी रहे हैं. बताये ना? कुछ विशेश नहीं. देखिए ऐसा है कि इस नियम के पीछे कोई उद्देश रहा होगा. मैं देखता हूँ कि ये नियम राज जी अप्रजा के हित में है या नहीं? जदी नहीं है तो. हमारे लिए यही बहुत होगा राज कुमार. कुमार यहां की सेर नहीं करना चाहेंगे? लगता है हमारे सोभाग्ये से ही ब्रामनों ने आपत्ति की थी. पिछले स्थान के अपिक्षा यहां कहीं है अधिक शानती है? हूँ. सुख विहार, धर्मो उपदेश देने और विक्षा मांगने पर जो रोख है हम उस पर गंभीरता से विचार करेंगे. और भी कई नितियां हैं जिन पर विचार करना आवश्यक है. यदि आप कहें तो व्यापारियों के दुख के वारे में भी बता दूँ. हाँ, हाँ, क्यों नहीं? सच तो यह है कुमार, कि माल की विक्री के पहले ही व्यापारियों को अनेक कर चुकाने पड़ते हैं. तो करनिति के वारे में भी बात कर लें. व्यापार के बिगडने से केवल उनकी ही नहीं राज्य की भी आहनी होती है लिघ्याप्ताई खीत्याम प्रॉट आप सुख विहार जी कैसे हैं जी छुपा है आपकी बहुत दिनों से भेंट नहीं हुई उनसे मैं भेंच देती हूँ नहीं मैं बुलवा लूँगा विहार का काम कैसा चल रहा है वैसे तो ठीकी चल रहा है आप स्वयम देखने को पधारें तो हमारा स्वभाग्य होगा आप स्वयम हमारा स्वभाग्य होगा जी ऐससे उसे मारना नहीं जी विदी पकड़ो इस दिशह में मुझे पूरी जानकारी मिलनी चाहिए डर गए ए यह तो होता ही रहता है मैं विहार देखने आऊंगा और मैं आपका स्वागत करूंगी बहुत संग से तुम्हारा लगाओ कैसे हुआ पिता जी के कारण वही नहीं द्यापाश रेनी की और भी कई सदस से बहुत धर्म से प्रभावत है कोई विशेश कारण एक तो यही कि हम लोगों में आत्मसमान पन अपता है मानमा रियादा मिलती है कैसे जैसे ब्रामण हमें कुछ नहीं समझते तो हम भी उनके सामने सर्जुकाने को बात दे नहीं पिता जी कहते हैं कि ब्रामण ये बात नहीं समझते कि किसी भी राजी की सम्रिध्धी में व्यापारियों का कितना महत्तो है तुम्हारे पिता जी ठीक कहते हैं अच्छा तुम जानती हो भगवान बुद्ध किस गण के थे लिच्छवी गण के मेरी पत्नी भी इसी गण से है वो भी बहुत धर्म से बहुत प्रभावित है कभी कभी बातें भी करती है अच्छा लगता है किन्तु मुझे इसके बारे में कभी गंभीरता से विचार करने का अबसर नहीं मिला पाठली पुत्र में वैसे भी समय सुनो तुम्हारे मन में कभी पाठली पुत्र में रहने का विचार नहीं आया अचानक आपके मन में ये बात कैसे आई नहीं ऐसे ही क्योंकि मुझे तो एक ना एक दिन पाटली पुत्र वापस जाना ही है मैं चाहता हूं तुम भी मेरे साथ वहाँ चलो चलोगी मैं क्या कह सकते हूं? आ या ना पिता जी से आग्या लेनी होगी शमा करे राजकुमार किन्तु बहुत ही महात्पुन का रहे हैं कहो राजकुमार ये आदमी गुप्तचर है तिक्षना नाम है जाना माना हत्यारा किसने भेजा इसे? पाटली पुत्र से यो राज सुशिमा के सहयोग्यों ने यहां उनका गुप्तचर कौन है? जी कोई बात नहीं काओ जी चंदर सेन चंदर सेन के कहने पर ही ठीक है सेना नायक से काओ चंदर सेन को तुरंत बंदी बना लिया जाए और सुर्योद्य के पहले उसे सूली पर लटका दिया जाए जो आग गया हत्या करना वश्चक है क्या? देश निकाला भी दिया जा सकता है राज द्रोही के लिए केवल एक ही दंड है मृत्यू महाराज स्रेश्टे सुक विहार जी आप पहुंचे है राजकुमार अशोक की जै आईए सुक विहार जी अब तो आप संतुस्ठ है ना हमारी करनीती से हा राजकुमार किन्तो कुछ बातें वो भी सुलच जाएंगी ऐसे कार्यों में थोड़ा समय तो लगता ही है मैं समझता हूँ वैसे उज्जेन के व्यापारी आप से बहुत प्रसंद है किस सोच में दूब गया राजकुमार बहुश्य का क्या होगा हमारा सामराज जी का शुभी होगा आप क्यों है वो तो है किन्तो आप तो जानते ही हैं कि माहराज बूढ़े तो हैं ही रोगों से भी घरे हुए हैं पता नहीं कब क्या हो जाए उनके बाद हम में से ही किसी एक कोशासन संभालना होगा इसका निर्ने भी शीग ही हो जाएगा आप ये सोच रहे होंगे कि मैं ये बातें आप से क्यों कह रहा हूँ कुछ भी हो आपका विश्वास पात्र बनने का संबान मुझे मिल रहा है यदि किसी लाइक मैं यही कह रहा हूँ राज सिंगहासन के लिए भारी संघर्ष होगा मैं चाहता हूँ कि मेरा अपना एक सैनेवल हो यदि व्यापार श्रेणी का सहयोग मुझे मिल जाए तो इतने शी बार व्यापार श्रेणी को तो आभार व्यक्त करने का अउसर मिल जाएगा आप तयारी करें एक-एक सदस्य आपके साथ है मुझे आपसे यही आशा थी सुख विहार जी एक बात और बन जाए तो मन का बोज उतर जाए अज्यकी जी मैं आपकी पुत्री से विवाह करना चाहता हूँ देवी से? विवाह? हाँ कोई आपत्ती हो तो यही आपत्ती कैसे इश्वर ने चाहा तो शीक रही राजकुमार महराज क्यलाएंगे किन्तु किन्तु क्या? देवी को तो महरानी का पद नहीं ही मिल पाएगा बहुत आगे की सोच लिए आपने आप तो ऐसे समझ रहे हैं कि मैं महराज बन ही गया हूँ वो बाद में अब यह आप यह समझ लीजिए कि आप अपनी पुत्री का विवा राजकुमार से कर रहे हैं बोलिए क्या कहते हैं आप जैसा जामाता मिले इससे बड़ा सवभा कि मेरे लिए क्या हो सकता है तो देरी किस बात की अवे करम भठ सुश्मा अभी तक नहीं आया महराज तक्षिशील में फिर से विद्रोह भड़क उठा है इसलिए नहीं आ पाए कुछ भी करो उसे यहां बुलाओ एक ही उपाई है यदि राजकुमार अशोक को तक्षिशील भेज दिया जाए तो युवराज सुशिमा यहां आ सकते है ऐसी संकट की घड़ी में उन्हें आपके पास ही होना चाहिए महाराज मेरे विचार से युवराज सुशिमा वहीं रहकर विद्रोहूं का दमन करे इस बार उन्हें सफलता अवश्य मिलेगी अब तो अनभवी हो गये हैं अशोक एक बार विद्रोह कुचल चुका है तो दोबारा भी कर सकता है अशोक को आदेश भेज़ दो कि वो तक शेशील चला जाए और तुरंत सुशिमा को यहां भेज़ दे आप उचित समझें तो मैं संदिश लेकर उज्जेन चला जाओं भाई अशोक से भेज भी हो जाएगी जाओ तुम्हें जाओ लेकिन देर न करो तिस्टा अच्छा क्या जो तुमने उज्जेन जाने की बात की अब हम कम से कम राजकुमार अशोक को साधन तो कर सकते हैं यह तो मेरे ध्यान में ही नहीं आए भैने तो सोचा था कि उज्जेन जाकर मौच मस्ती करूँ त्यान से सुनो तिस्ता, राज कुमार से कहना कि किसे भी इस्तिति में तक शील न जाएं, राज सही हटा देनी की तैयारी किये शत्रुओने, उनके सौतेले भाई भी सेनिकों की भर्ती में लगे हैं, जाओ, समय नस्त न कर। कहना अधिक से अधिक सेना जुटा कर तुरंत पातल पुत्र के लिए प्रस्थान करें, सुशिमा से पहले यहां पहुंच जाएं, तो राज सिंगासनों की मुठ्षी में होगा, और तुम, मैं यहां विक्रम बटकर साध देने वाले मंत्रियों को अपने पक्षमे करने का प् महाराज बिमार हैं तो उनकी सेवा में आपको जाना ही चाहिए, किंतु सिंगासन के लडाई जगने में हापना पड़ियेगा, क्यों? अरे, गिर्थ में प्रानों को संकट में दालने से क्या लाब? नहां ठीक तो कह रहा है, यहां आपको क्या कमी है? शेत्रपाल का पद, घर परिवार, सुक, सुविधाये, इन्हें दावों पर लगाने से क्या मिलेगा? तुम हो मूर्ख, मैं संघर्ष में ना भी पड़ूं तो क्या वो मुझे जीवित छोड़ देंगे? उनके जीवित रहने के लिए मेरा मरना आवश्यक हो जाएगा, और यही बात उन पर भी लागू होती है. तो इसका अर्थ है कि आप राजा बने तो आप भी अपनी भाईयों को माण डालेंगे? बिल्कुल, जो भी सिंघासन को ललचाई आँखों से देखेगा, उसे मरना ही होगा. यह ठीक नहीं लग रहा, आप इससे दूर ही रहिए. दूर रहूं? अयोग्य और विलासी व्यत के हाथों में सामराज्य को चला जाने दूँ, राज सिंघासन का सर्चा उत्राधिकारी मैं हूँ. इतने बड़े सामराज्य को चलाने की योग्यता केवल मुझ में है. मैं अभी अपने सैनेबल के साथ पाटली पुत्र कूच करता हूँ. पिसा, सैननायक से कहो, कल सूर्य क कि पहडी करने जौकडी भरते हुए अश्वारों ही ओपर पड़ेंगी. संगमित्र, आमें. और देवी, तुम, तुम यहीं बच्चों के साथ रहो. वहां सब ठीक होते ही, मैं तुम्हें पाटली पुत्र बुला लूँगा. मुझे पाटली पुत्र नहीं जाना. नहीं जाना? क्यों? मैं यहीं रहना चाहूंगी. अजयन में. किन्तु पहले तो तुम… पहले की बात दूर थी. तो अब क्या है? मुझे भी नहीं बताओगी. आपके साथ पाटली पुत्र में महरानी बनकर जाना चाहती हूं. दूसरी या तीसरी रानी बनकर नहीं. तुमने यह कैसे सोच लिया कि मैं तुम्हें? क्योंकि महरानी के पत का सम्मान तो शत्र ब्याहता को ही मिले यदि मैं वचन दूँ कैसा नहीं होगा तो? तो भी नहीं. मैं आपको वचन बद नहीं करना चाहती हूं. सम्राप का करतव्य निभाने में संभव है आपको कुछ ऐसे निर्ने लेने पड़े जो आपके इच्छा के विरुथ हो. कारण कुछ भी हो सकता है. राजनेतिक, सा कित्में नहीं देखना चाहूंगी. ऐसे संदे मन में लाती क्यों हो? संदे की नहीं, संभावना की बात है. यहां रहकर मुझे संघ का बहुत सा काम करना है. पिता जी को भी मुझसे कुछ सहायता मिल जाएगी. यह कैसी विडम बना है? तुम्हारे पिता के सहयोग से ही मैं राज सिंग हासिन जीतने की बात सोच रहा हूं और तुम्हारे आपकी सफलता के लिए प्रात्ना कर रही हूं. हम पाटले पुद्र पहुंचने ही वाले हैं, राजकुमार. साफ धानी से आगे बढ़ते रहो. संभव है फिर किसी और खत्रे का सामना करना पड़े. जो आगे है. यह बैलगाडी कैसी है? देखो. जी, जो आगे है. कौन हो तुम? इस गाड़ी में कौन है? मेरे मालिक राजकुमार से मिलना चाहते हैं. क्यों? कौन है तुम्हारा मालिक? यह सिर्फ राजकुमार को ही बताया जा सकता है. ठीक है. पहले मुझे देखना होगा. महराज आप? ठीक है. महराज का है? यह रहे. महराज की जय हो. और कौन है? आपका अत्थी. कौन? आप स्वर्म देख लिजे महराज. असंधी मित्रा, तुम? आपका संदेश ना मिलने के कारण में चिन्ती थी. महराज, जब नहीं पता चला कि मैं आपसे मिलने आ रहा हूँ, तो मानी ही नहीं. लाग समझाया. अंत में राजहट के समने जुकना ही पड़ा. आपको यहां नहीं आना चाहिए था. महराज, आपको भी इस तरह अकेले नहीं घूमना चाहिए. चारुन तरफ शित्रों के सैनिक घूम रहे हैं आपकी ताक में. पता है, कल हम पर आकरमन हुआ था. मेरे कुछ सैनिक भीमारे गए. लंबी यात्रा के बाद सभी ठके हुए आइसी स्तिती में यही अच्छा है कि दुबारा मुट भेड नहूं. महराज, आप भेज बदलकर हमाय सताइए. सैनिकों को आदेज दीजिए कि दो-दो-चार-चार की टुकड़ी में बढ़कर नगर में फैल जाए. चारुन तरफ सैनिक हैं, किसी का ध्यान भी नहीं है. ठीक है. तिसा कहा है महराज? साथ ही है. उसे भी आप अपने साथ ले जाएए. महाराज को महाराज शोका गया है. साथ में पाण सैस्तर सैनिक भी है. महाराज की दशा कैसी है? दशा क्या? दूर दशा कही है. अब गए कि तब गए? वहां उनके साथ और कौन है? विक्रम भाट और उनके सायोगी. चत्रुजी, आपके यहां होने का आर्थ जो आप समझ रहे हैं. अच्छा, तो फिर आप सोयम ही राज कमार से कहें. राज कमार अशोक, मैं और मेरे मंत्री आपका साथ देंगे. कितने मंत्री होंगे? मुझे मिलाकर 101. चुब है. और शेश मंत्रियों का? उनका प्रबंध भी कर दिया जाएगा. सिर्थी बहुत तेजी से बदल रही है. मेरी विचार से आप सोयम को राज प्रत्नी दी घुश्ट कर दीजी. सिंगहासन के संगरश में आपका पलड़ा भारी रहेगा. बाद में जो होगा देख लेंगे. क्या विचार है? हाँ, यही ठीक रहेगा. क्यों कि अटेजी ऐसे में नाइख देखरों में जो होग अब इन्हें भूमी पर लिटा दिए गिंती की सांसे रह गई हैं कोई अंति निक्षा हो तो इसलिए कह रहा हूं कि युवराथ सुचिमा क्याने तक कुछ कीजिए मैं हर संभो प्यत्न कर चुका अब इश्वर ही कोई चमत कार कर दें तो और बात फिर भी कुछ तो कीजिए यदि आप चाहते हैं कि इन्हें पल दो पल का जीवन और मिल जाए तो कृप्या शान्ती रखिए महराज महराज आपके आदेश का पालन न करके राज कुमार अशो कहां पहुंचे हैं महराज इस्थिती बहुत गंभीर है चारो और सैनिक फेले हैं किसी भी समय लड़ाई छड़ सकती है महराज राजकुमार अशोक राजधानी पहुंची गये हैं तो क्यों ना उन्हें राजप्रतिमिती खोशित कर दिया जाए रत पास से बचा जा सकेगा सभी अपने महराज मेरे विचार से यही ठीक होगा युवराज सुशिमा के आने तक आप अरे नहीं अशोक को एक बार राजप्रतिमिती बना दिया तो वो कभी नहीं हटेगा नहीं सुशिमा की प्रतिक्षा करो महराज राज कुमार अशोक महराज प्रणाम आपकी बीमारी का समाचार सुनते ही भागा चला आया यहां स्तिती गंभीर पाई नगर में चप्पे चप्पे पर सैनिक ही सैनिक पता नहीं कब क्या हो जाए यही सोच कर मैंने राधा गुप्त का सुझाव मान लिया और अपने आपको राज प्रतिने धी घोशित कर लिया है तुम राज सिंगासन के लिए शड़ियंत्र कर रहे हो सिंगासन पर तो सुशिमा तुम नहीं कोई नहीं सुशिमा लेकिन कहां है वो यहां तो कहीं दिखाई नहीं दे रहे हैं जबकि मैं यहां आपके सामने खड़ा हूँ राज सिंगासन के योग्य आपका एक मात्र पुत्र अरे टप्टी इसी क्षण आत्म समर्बन कर नहीं तो राज द्रोही थदेड़ दो थदेड़ दो इस से नगर के बाहर पंदी बना दो इसके संद्र तमाम इतिहासकार मानते हैं के अशोक योगराज नहीं था और राज सिंगासन के लिए राजकुमारों में आपसी संघर्ष हुआ तिब्बत और चीन में संगरक्षित ग्रंथ दिव्यावदान में लिखा है कि मृत्यू से पहले बिंदुसार अपने पुत्र शुशिमा को राजा बनाना चाहता था मगर उसके मंत्रियों ने अशोक का साथ दिया उत्रा दिकास थापित करने में पूरे चार सार लग गए तब कहीं अशोक अपने आपको पूरी तरह से सुरक्षित महसूस किया और 279 इसा पूर्व में उसका विदिवत राज्य भिशेक हुआ तुमने राज सिंधासन पर बल पूरुवक अधिकार जमा कर अच्छा नहीं कि अशोक राजधानी में भाई का स्वागत है क्या मैं पूर सकता हूँ कि किसके आदेश से मेरे सैनिको को नगर की सीमा पर रोका गया आप शांत रहिए ऐसी बातों के लिए ना ये समय है ना ये स्थान स्थिती ही ऐसी थी के तुमने और राजधा गुप्त ने जो शडियनत रचा है राज सिंहासन हतियाने का वो मैं अच्छी तरह समझ गया हूँ इसमें तुम कभी सफ़ल नी होगे कल सुबह मैं अपनी सेना को लेकर आऊंगा राज सिंहासन हासिल करने युद्ध के मैदान में आपका स्वागत है नगर में प्रवेश करने से पहले ही इसकी हध्या कर दो कर दो कर दो काम हो गया, ठीक है जाओ तो राज अभीशेक की तैयारी की जाए भाई अशोक, अब तो आपके और आपके राज सिंग हासन के बीच का कांटा भी निकल गया है, अभी तो कांटे ही कांटे है तिस्सा, उग्रसेन, पर्वतेश, हरीगुप, यानिगुप, जितने भाई उपने संकट, मुझे पता चला कि ये लोग अपना साने बली कठा करने के लिए नगर से बाहर चले गए, जब तक उन में एक भी जीता रहेगा, हम चैन की सांस नहीं ले सकते, मेरे विचार से ये अच्छा रहेगा महराज, पहले सब उत्रादिकारियों को सोली पर चढ़ा दिया जाए, उसके बाद कुछ राज प्रत्मिदी के रूप में, शास्तन तो आपके हाथ में है ही, मैं आपकी दूर दर्शिता की सराहना करता हूँ पुत जात का स्वामी महान, जो है अस्तित्वमान धर्ती आसमान दारण कर, ऐसे किस देवता की उपासना करें हम हविदेकर इसके बल पर दे जो मैं है अंबर, पृध्वी हरी भरी सापित सिर, स्वर्ग और सूरज भी स्थिर ऐसे किस देवता की उपासना करें हम हविदेकर गर्णों में अपने अगनी दारण कर पैदा कर, ब्यापाथा जल इदर उदर नीचे उपर जगा जो देवों का एक मेव प्राण बन कर, ऐसे किस देवता की उपासना करें हम हविदेकर स्रिष्टि निर्माता स्वर्ग रचेता पूर्वज रक्षाकर सद्य दर्म पालक अतुल जन्वियामक रक्षाकर पैरी है दिशाए बाहु जैसी उसकी सब में सब पर ऐसे ही देवता की उपास ना करें हम हविदेकर ऐसे ही देवता की उपास ना करें हम हविदेकर